Civil Education की वीडियो देखने से पहले सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलें। सब्सक्राइब का बटन दबाने के बाद इस बेल आइकन को दबाकर हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Civil Education की video.
Hello friends, welcome to Civil Education. मैं आपका फ्रेंड पवन और दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो सिविल इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए है और जो टॉपिक है वो है रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन। आरएफ हम कैसे निकालेंगे, कैसे स्केल को हम चेंज करेंगे, इन इनलार्जिंग रिड्यूसिंग स्केल को कैसे हम चेंज करेंगे। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। काफ़ी फ्रेंड्स की रिक्वेस्ट भी आ रही थी कि स्केल्स को कैसे चेंज किया जाता है, तो ये एक यूनिक टॉपिक है दोस्तों। इसको मैंने अच्छे से डिटेल में समझाया है, तो आप इसको पूरी वीडियो को देखें। और अगर आप कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा टेलीग्राम और फेसबुक का, आप वहां पे हमें फॉलो कर सकते हो। और जितने भी एग्ज़ाम होते हैं स्टेट सेंटर के जो नॉन टेक्निकल होते हैं उससे भी रिलेटेड मैं आपको बहुत अच्छे से कंटेंट बताऊंगा। और हमारे प्लेइंग लिस्ट में जाके आप वहाँ पर देख लें, प्लेइंग लिस्ट में जाके टेक्निकल, टेक्निकल के लिए सिविल का एक फोल्डर अलग से बना है और नॉन टेक्निकल के लिए जो है वो अलग से है दोस्तों, तो आप वहाँ पर जाके देख लें। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन।
तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन करने से पहले हम रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन को समझ लेते हैं कि रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन क्या होता है, इसकी डेफिनेशन क्या कहती है, ठीक है। तो देखिए रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन क्या होता है, it is the ratio of drawing size of an object to its actual size, यानी कि original size is called representative fraction. और इसको हम आर एफ से डिनोट करते हैं, ठीक है, it is denoted by R F, ठीक है। तो देखिए आर एफ क्या होता है, drawing size of an object to its actual size, यानी कि ओरिजिनल साइज, ठीक है। सपोज कर लेते हैं, ठीक है, मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। सपोज करते हैं एक अलमीरा हमारे पास है पड़ी हुई यहाँ पे, ठीक है, अलमीरा है, इस, ये इसका ओरिजिनल साइज़ है, ठीक है। इसको हमने अपनी ड्राइंग शीट पे बनाना है, ठीक है। तो ड्राइंग शीट पे जब बनाएंगे तो इसको छोटा करके बना देंगे हम, क्योंकि इतनी बड़ी तो आएगी नहीं हमारी शीट पे, तो ये छोटा करके बना दिया, तो ये ओरिजिनल साइज़ हुआ यानी कि एक्चुअल साइज़, और ये हमारा ड्राइंग साइज़ हुआ, ठीक है। तो drawing size to the actual size is called representative fraction, ठीक है। तो आगे देखते हैं, अब हम देखेंगे टाइप्स ऑफ रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन। तो देखिए ये जो स्केल होते हैं, टाइप ऑफ स्केल, ये तीन प्रकार के होते हैं, फुल स्केल, रिड्यूसिंग स्केल और एक इनलार्जिंग स्केल। तो सबसे पहले हम फुल स्केल के बारे में देखेंगे। फुल स्केल क्या होता है दोस्तों, when drawing size of an object is equal to original size of an object is called full scale, ठीक है। जब ड्राइंग साइज हमारा इक्वल होगा ओरिजिनल साइज के बराबर, ठीक है। यानी कि इसको कैसे समझेंगे, देखिए हमारा ड्राइंग साइज, ये हमारा एक्चुअल साइज है, कोई भी कुछ भी चीज़ है, ठीक है, कोई भी ऑब्जेक्ट है, ठीक है। इसको हमने इतने ही, इतना ही हमने इसको ड्राइंग अपने पेपर शीट पे बना दिया, ठीक है। यानी कि ये दोनों इक्वल है, इक्वल स्केल हमने यूज़ किया, तो ये आता है फुल स्केल, इसको बोलते हैं फुल स्केल, जैसे कि वन रेशो वन, ठीक है। अभी देखते हैं इसके एग्जाम्पल। तो देखिए एग्जाम्पल क्या कहते हैं, हमने वन सेंटीमीटर को वन सेंटीमीटर माना, यानी कि ये हमारा जो है ड्राइंग साइज होता है और ये एक्चुअल साइज होता है, तो वन डिवाइड बाय वन यानी कि वन। तो देखिए आर एफ जो इसका बनता है वन रेशो वन, ठीक है। ये यहाँ तक क्लियर हुआ, ठीक है। अब आगे देखते हैं कि रिड्यूसिंग स्केल क्या होती है। अब देखिए when the drawing, drawing size of an object is small as compare to actual size, ठीक है, यानी कि जो हमारा ड्राइंग साइज होगा वो हमारा कम होगा as compare to एक्चुअल साइज जो इसका ओरिजिनल साइज होगा। देखिए इसको कैसे समझते हैं। अब कोई आ, कोई बड़ा ऑब्जेक्ट है, जैसे कोई एक ले लेते हैं, कोई कुछ भी हमने बनाना है, मान लो ये हमने घर बनाना है, ठीक है, यहाँ पे हमने ऐसे मैं इसको बना देता हूँ टेम्परेरी सा, ठीक है, ये हमने बनाना है, ठीक है, लेकिन इतना बड़ा घर तो हम बना नहीं सकते हैं, ठीक है जी, अपने पेपर शीट पे। तो हम क्या करेंगे, इसको अपनी स्केल को छोटा कर देंगे, इसको हम छोटा, ये क्योंकि इतना सा आएगा बनाने में, ठीक है, घर, तो इसको हम छोटा कर देंगे। तो उससे क्या होगा कि हमारा स्केल रिड्यूस हुआ, ठीक है, ये बड़ा था इसको छोटा कर दिया हमने, ठीक है। तो अभी देखेंगे यहाँ पे देखिए एक centimetre equal to one metre, यानी कि वन मीटर को हमने एक सेंटीमीटर माना। देखिए एक मीटर को हमने यहाँ पे वन सेंटीमीटर मान लिया है। तो इसका रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन हम जब निकालेंगे तो कैसा, drawing size to actual size, ठीक है, ड्राइंग साइज हमारा वन सेंटीमीटर है और एक्चुअल साइज कितना है, डिवाइड में वन मीटर। तो वन मीटर इसको हमें यूनिट एक ही रखनी पड़ेगी, सेंटीमीटर तो उसको सेंटीमीटर में करना पड़ेगा, ठीक है, एक इंटू सौ यानी कि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो इसका रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन कितना बन गया, वन रेशो हंड्रेड, ठीक है, वन डिवाइड बाय सौ था तो वन रेशो ये यहाँ पे देखिए ये इसका रिप्रेजेंटेटिव बिल्कुल इजी है, आसानी से समझे दोस्तों कि आप इसको ऐसे ही पहचान सकते हो, ठीक है। अब देखिए सेकंड एग्जांपल ये है one centimetre equal five metre, तो एक सेंटीमीटर को यहाँ पे इन्होंने फाइव सेंटीमीटर माना है, ठीक है। तो देखिए कैसे करेंगे, एक सेंटीमीटर जो है drawing size to its to its actual size, actual size कितना है पाँच मीटर, पाँच मीटर को सेंटीमीटर में चेंज कर देंगे, ठीक है, इंटू हंड्रेड करके, ठीक है, तो ये आएगा one divide by five hundred, ठीक है। तो जिसका रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन हुआ वन रेशियो फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो होप्स आपको इतना क्लियर हुआ होगा, ठीक है। अब हम देखेंगे नेक्स्ट स्केल के बारे में जो हमारा होता है इनलार्जिंग स्केल। तो नेक्स्ट आता है इनलार्ज्ड स्केल। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे इनलार्ज स्केल का मतलब क्या होता है, when the drawing size of an object is large as compare to its original size is called enlarge scale. अब देखिए जो ड्राइंग साइज होगा वो बड़ा होगा ओरिजिनल साइज से, तो वो हमारा इनलार्ज स्केल होगा। जैसे कोई बहुत ही छोटी चीज़ है, मान लो एक इरेजर है, मान लो हमने इरेजर या कुछ और हम एग्जांपल ले लेते हैं, ये छोटा सा इरेजर है, ठीक है। अब इसको हमने अपनी बड़ी शीट है कोई, ठीक है, अपने चार्ट पे बनाना है, ठीक है, तो इसको हमने बड़ा करके बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे बड़ा कर देंगे, साइज़ यहाँ पे बड़ा कर देंगे। ये ये इसका ओरिजिनल साइज़ था और ये ड्राइंग साइज़ हो गया, तो देखिए उल्टा हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपको होप्स आपको अच्छे से क्लियर होगा। एग्जाम्पल देख लेते हैं, इसके एग्जाम्पल क्या बोलता है, one metre equal to one centimetre. तो देखिए मैंने बताया ये ये हमारा जो है ड्राइंग साइज होता है और ये हमारा एक्चुअल साइज होता है। ड्राइंग साइज कितना है वन मीटर, यानी कि वन मीटर इसको सेंटीमीटर में जब चेंज करते हैं तो सौ डिवाइड बाय वन, ठीक है, तो ये आ गया सौ रेशो वन, ठीक है। होप सो आपको क्लियर हुई होगी बात। अब चलिए हम क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। और आपको मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं कि जैसे जो हायर स्केल होता है, ठीक है, देखिए जो higher the value of R F larger the scale. अगर आर एफ की वैल्यू लार्जर होगी, ठीक है, हायर होगी तो स्केल जो होगा लार्ज होगा, ठीक है। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, जैसे वन डिवाइड बाय फाइव हंड्रेड और एक वैल्यू एक आर एफ है वन डिवाइड बाय थाउजेंड, ठीक है, तो इसमें बड़ा कौन सा होगा स्केल, तो वो होगा वन डिवाइड बाय यानी कि वन रेशो फाइव हंड्रेड, ठीक है, ऐसे रख लो आप इसको वन रेशो फाइव हंड्रेड, ठीक है, वो बड़ा होगा, ठीक है। तो अब हम इसका क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन है, what is the representative fraction for the scale ten centimetre equal to twenty kilometre. अब देखिए यहाँ पे ये जो है ड्राइंग साइज है और ये हमारा एक्चुअल साइज है, तो हमारा फॉर्मूला क्या होता है, drawing size to actual size. अब देखिए यहाँ पे दोस्तों पहले तो यूनिट है आपको एक करनी पड़ेगी, यहाँ पे सेंटीमीटर है तो इसको भी सेंटीमीटर में लाना पड़ेगा, ठीक है, दस दस सेंटीमीटर तो बीस को, इसको बीस किलोमीटर को भी सेंटीमीटर में लाना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए इसको कैसे तोड़ेंगे हम, दस सेंटीमीटर है डिवाइड बाय, अब बीस किलोमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो इसको चलो मैं खाली शीट पे करते हैं इसको, चलिए यहाँ करते हैं दस डिवाइड बाय बीस किलोमीटर, ठीक है, ये बीस किलोमीटर इसको करेंगे तो देखिए अब जो है एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, एक किलोमीटर में होते हैं हज़ार मीटर, ठीक है, हज़ार मीटर, ठीक है, और एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, यानी कि सौ, तो हज़ार इंटू सौ, ठीक है, तो ये आगे एक दो तीन चार पाँच जीरो, ठीक है, एक के आगे पाँच जीरो ये लगा दी मैंने, ठीक है, पाँच जीरो, क्लियर हो गए। तो बस यहाँ पे लगा दीजिए, इसको मैं इरेज कर देता हूँ, दस डिवाइड बाय बीस के आगे पाँच जीरो, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, एक जीरो से एक जीरो कट गई और जो रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन बच गया one ratio two zero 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 zero, एक दो एक और बच गई, ठीक है। तो ये देखिए, तो ये इसका आंसर होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं आंसर क्या होता है।